हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स क्वेश्चन है, यदि a plus one upon a equal to आठ तो a square plus one upon a square का मान ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स इस प्रकार के प्रश्न को कैसे हल किया जाता है इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप बताया गया है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स आप सर्वप्रथम क्या कीजिए कि इसको यहाँ पे लिख लीजिए। तो देखिए a plus one upon a equal to आठ। देखिए फ्रेंड्स अब इसके बाद क्या करना होता है, आपको मान ज्ञात करना है कि a square plus one upon a square. यहाँ पे लिखिए कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, देखिए लिखिए यहाँ पे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर दोनों पक्षों को वर्ग, देखिए a plus one upon a का होल स्क्वायर, दोनों पक्षों को वर्ग कर दीजिए ए आठ का स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ पे अपने तरफ से मान लीजिए कि माना capital A equal to small A, capital B equal to one upon A. ठीक है फ्रेंड, थोड़ा इसको आप ध्यान से देखिए कि ए प्लस वन अपान के होल स्क्वायर का ये है, तो ये आपको पता चल रहा है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला है। देखिए यहाँ पे आप क्या कीजिए कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला लिखिए। देखिए a square plus b square plus two a b, ठीक, जहाँ पे ए है वहाँ पे स्मॉल ए लिखिए, जहाँ पे बी है वन अपान ए लिखिए और इसको होल स्क्वायर कर दीजिए। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स क्या है कि ए स्क्वायर यानी ए का स्क्वायर का मतलब ए का स्क्वायर कीजिए, प्लस बी स्क्वायर का मतलब वन अपान ए का स्क्वायर कर दीजिए, प्लस टू ए का मतलब ए और बी का मतलब वन अपान ए। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना है आपको कि a plus one upon a whole square का मान कितना है, आठ का स्क्वायर है। देखिए a plus one upon a को होल स्क्वायर जहाँ पे लिखा है हम वहाँ पे आठ का स्क्वायर लिख सकते हैं। यहाँ पे आठ का स्क्वायर लिखिए, देखिए ये हो जाएगा ए का स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर करेंगे तो वन अपान ए स्क्वायर होगा, प्लस देखिए ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे आपका दो बचेगा। देखिए आठ का स्क्वायर का मतलब होता है, यहाँ पे देखिए आठ का जहाँ पे स्क्वायर लिखा है इसका मतलब क्या होता है कि आठ गुणे आठ कितना हो जाएगा, अट्ठा चौंसठ। यहाँ पे इसका चौंसठ लिखेंगे, यहाँ पे a square plus one upon a square plus दो लिखेंगे। देखिए फ्रेंड्स आपको मान ज्ञात करना है किसका, a square plus one upon a square का मान ज्ञात करना है। यहाँ से आप इसको दो को यहाँ पे क्या कीजिए, पक्षांतर कर दीजिए, इसको उठा के आप इस साइड लाइए। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स जब इसको उठा के इस साइड लाएंगे तो यहाँ ध्यान देना है कि ये प्लस दो है। जब एक पक्ष से किसी संख्या को दूसरे पक्ष में ले जाते हैं तो उसका चिन्ह बदल जाता है। तो इसका चिन्ह क्या है, प्लस है, तो इस साइड आके माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पे चौंसठ लिखिए, प्लस दो है तो यहाँ पे माइनस दो होगा, यहाँ a square plus one upon a square होगा।
अब चौंसठ में से दो घटाएंगे कितना होगा फ्रेंड्स, बासठ। बासठ इक्वल टू हो जाएगा A square plus one upon A square. तो आपका आंसर कितना हुआ, A square plus one upon A square का मान आ गया बासठ। और यही आपको ज्ञात करना था कि A square plus one upon A square का मान कितना होगा। तो आपका आंसर हो गया कि A square plus one upon A square equal to बासठ, यही आपका आंसर हो गया। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।